अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel Easy Solutions of Mathematics। आज की वीडियो में हम करेंगे the Fourier the Fourier integral theorem। The Fourier integral theorem, इसकी स्टेटमेंट मैंने यहाँ पे लिख दी है। इसकी स्टेटमेंट जो है बुक में दी हुई है ना, उसके अंदर थोड़ी सी मिस्टेक है, यानी ये जो ये वाली जो बुक है ना मेरे पास जिससे हम लोग कर रहे हैं कवर इस चैप्टर को, M M mathematical methods of physics by K L Meir या मेथड्स ऑफ मैथमेटिकल फिज़िक्स, ये नाम में थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है, लेकिन इसको मैथमेटिकल मेथड्स ऑफ फिज़िक्स भी कहते हैं और मैथ वैसे इसका नाम मेथड्स ऑफ फिज़िक्स है बाय के एल मीर की ऑरेंज बुक। उसके अंदर जो ये स्टेटमेंट लिखी हुई है ना, इसके अंदर थोड़ी सी गड़बड़ है, वो आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन जो प्रॉपर है ना वो ये फाइनल ये बनता है। अब इसके अंदर if f of x is a real function defined over the over ये जो इंटरवल दिया है माइनस इन्फिनिटी से plus infinity and the integral minus infinity से plus infinity f of x d x is absolutely convergent, then ये वाली चीज़ जो है हमने इसको प्रूफ करना है। अब इसका प्रूफ हम लोग करेंगे तो हम लोग ये इसका प्रूफ जो है वो बुक से देखेंगे, साथ ही साथ कोई मुश्किल स्टेप होगा तो मैं मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँगी। First of all, since the integral minus infinity से plus infinity f of x d x is absolutely convergent, तो स्टेटमेंट में हमें चीज़ बताएगी। So its Fourier transform and inverse both exist। अगर कोई चीज़ एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होती है तो अब यानी कि अगर ये इंटीग्रल एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है तो इसका एक तो फोरियर ट्रांसफॉर्म में होगा तो उसका इन्वर्स भी होगा। देयरफॉर हमने इन्वर्स का लेना है। इन्वर्स का फार्मूला ये लिखा हुआ है, लेकिन मैंने यहाँ पे भी इसे एक्सप्लेन किया कि एफ ऑफ एक्स आई है तो हम इसका इन्वर्स ले लेंगे। F of x is equal to f inverse of f of x i is equal to one over root two minus infinity plus infinity exponent minus iota x i x f of x i d x i। अब तक ये आपको बहुत अच्छे तरीके से रट गया होगा। तो अब हमने इस इंटीग्रल को लिख लिया। नेक्स्ट अब हम लोगों ने इसके थ्रू इसको सॉल्व करना। अब देखिए हम हम लोग पढ़ते आ रहे हैं शुरू से कि माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी अगर कोई लिमिट है तो हम उसको टू पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं। अगर कोई लिमिट है माइनस इन्फिनिटी से plus infinity is equal to, तो हम इसे कर सकते हैं माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो प्लस ज़ीरो से इन्फिनिटी। तो इनडायरेक्टली जो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी ही है, हमने बीच में ज़ीरो का सहारा लिया, पहले हम माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो गए फिर ज़ीरो से इन्फिनिटी तक गए, तो हम इनको ब्रेक कर सकते हैं। तो हमने लिमिट्स को ही ब्रेक करना है, बाकी अंदर फंक ये जो अंदर एक्सपोनेंट और फंक्शन है इसको कुछ भी नहीं होगा। अब जी splitting the infinite integral in parts using the fact that f of x is a real, तो कोई अब फंक्शन जो है वो हमारे पास रियल है, that's why हम लोग इसको जो है दो पार्ट्स में कर सकते हैं, माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो और ज़ीरो से इन्फिनिटी, इन दोनों को ऐड कर दें तो वही माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी बन जाएगा। अब इसे हमने दो पार्ट्स में कर दिया। अब हमारा इसको माइनस वाले को हम लोग ने बाद में लिया, अब क्योंकि प्लस है तो चाहे इसको पहले लिखें इसको पहले लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
इसको हमने इसलिए पहले रखा है कि अब हमने इसको सॉल्व करना है, माइनस वाले माइनस इन्फिनिटी वाले इंटीग्रल को हमने पहले सॉल्व करना है। हमने क्या करना है, इसके अंदर सब्सटीट्यूशन करनी है। हमने माइनस एक्साई जो है माइनस इन्फिनिटी से ज़ीरो वाले में माइनस एक्साई को हमने एक्साई डैश के इक्वल पुट कर देना। अब माइनस एक्साई को हमने एक्साई डैश के इक्वल पुट कर दिया और जाहिर है जब सब्सटीट्यूशन होगी तो पूरे इंटीग्रल में सब्सटीट्यूशन होनी है। इस पूरे इंटीग्रल में हमने माइनस एक्साई को एक्साई डैश के इक्वल पुट कर देना। तो यहाँ पे माइनस एक्साई था तो यहाँ पे एक्साई डैश आ गया, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक्साई था, सिर्फ एक्साई है। सिर्फ एक्साई की वैल्यू जब अगर हम लोग निकालेंगे तो दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो xi is equal to xi dash. यहीं पे देखें कि xi dash is equal to minus xi अगर हम लोग करते हैं तो अब हमें सिर्फ एक्साई की वैल्यू चाहिए, तो सिर्फ एक्साई की वैल्यू अगर हमें चाहिए तो वो आएगी माइनस एक्साई डैश, इसी तरह से होती है। अब हम लोग एक्साई की अब जहाँ पे जहाँ जहाँ पे एक्साई है वहाँ पे माइनस एक्साई डैश आ जाएगा, यहाँ पे भी सिर्फ एक्साई था, यहाँ पे भी minus d x xi dash आ जाएगा। अब हम लोगों ने नेक्स्ट क्या करना है, अब हमें पता है कि अब ये देखें जब हमने अब ये देखें मैं तो ये चीज़ भी मैं बता देती हूँ। अब हमने इसकी दोनों तरफ अगर डिफरेंशियल अप्लाई करेंगे तो ये डी एक्स, ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रह जाए, ये d x d x i की जगह पे डी एक्स आई की जगह पे minus d x i dash आएगा, यानी हमने वन बाय वन सारे इंटीग्रल्स की वैल्यूज़ निकाल लेनी है। अब ये वाला जो माइनस है ना, इसका हम क्या करेंगे, हमें पता है कि जब हम लिमिट को इन्वर्ट करते हैं यानी इन्फिनिटी से ज़ीरो जा रही है, अगर हम ज़ीरो से इन्फिनिटी की तरफ लेके जाएँ और वो इन्वर्ट करें यानी उसको लिमिट को, तो जो माइनस है वो आ जाता है और अगर ऑलरेडी माइनस हो तो वो ख़त्म हो जाता है। हमने यहाँ पे इंटीग्रल की लिमिट्स चेंज की तो हमारा माइनस ख़त्म हो गया। ये एक्सपोनेंट भी वैसे है, ये फोरियर भी वैसे ही आ गया। Since f of x is real by conjugation property, अब कॉन्जुगेशन प्रॉपर्टी जो है उसके we must have f of minus x i. ये हमारी कॉन्जुगेशन प्रॉपर्टी है, मैं आप लोगों को पहले प्रॉपर्टीज़ स्टार्टिंग वाले लेक्चर्स में करवा चुकी हूँ properties. F of minus x i is equal to f dash of यानी f of module of x i, therefore we can write. अब हमारी देखें ये दोनों के इंटीग्रल सेम हो गए, ज़ीरो से इन्फिनिटी, तो हम लोग ये ज़ीरो से इन्फिनिटी इंटीग्रल को भी कॉमन ले लेंगे। और फिर हम लोग अब यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, एफ ऑफ माइनस, अब ये देखिए यहाँ पे जो एक्साई डैश है ना उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम लोग जो है वो वेरिएबल्स वो क्या कहते हैं वेरिएबल को चेंज कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं। ये देखें इसके अंदर ये इंटीग्रल मैंने लिखा है इसे, इसके अंदर मैंने एक्स एक्साई डैश को एक्साई के साथ रिप्लेस कर दिया, सिंपल ये वाला इंटीग्रल बन गया। इसके ऊपर अब हमने जो प्रॉपर्टी अप्लाई की है, अच्छा ये यहाँ पे भी माइनस, सिंपल यहाँ पे भी माइनस आना है, माइनस एक्स आई हो गया। अब उसके ऊपर हमने जो प्रॉपर्टी अप्लाई की है वो f of minus x i is equal to f module of x i है, तो यहाँ पे इसकी जगह पे ये आ गया। ये इनडायरेक्टली कहने का मकसद ये है कि f of minus x i dash is equal to f of x i है, मतलब वेरिएबल का कोई नहीं है, इतना आप लोगों ने करना है। ये सिर्फ डिफ्रेंशिएट करने के लिए, थोड़ी सी सब्स्टिट्यूशन करने के लिए, चेंजिंग करने के लिए हम लोगों ने लिया है। अब हमने सिंपल इसकी जगह पे ये जो कॉन्जुगेट वाली थी, सॉरी मैं मॉड्यूल बोलती जा रही हूँ, conjugate, f conjugate f bar of x i आ गया इसकी जगह पे। और उसके बाद अब हम लोगों ने नेक्स्ट क्या करना है, अब हमें पता है कि जो एफ ऑफ एक्स आई है उसका फॉर्मूला ये होता है फोरियर ट्रांसफॉर्म का, तो हमने अब उसकी जगह पे एफ ऑफ एक्स आई, अब हमने क्या किया, इस पूरी वैल्यू को उठाया, यहाँ पे रखा, उसमें एफ ऑफ एक्स आई की जगह पे उसकी वैल्यू पुट कर दी। जब हम उसकी वैल्यू पुट करेंगे तो ये माइनस माइनस एक्स आई यानी ये वाला एक्सपोनेंट और जो इसका एक्सपोनेंट होगा एफ ऑफ एक्स आई का जो हम वैल्यू पुट करेंगे, उनकी पावर्स यानी बेस सेम हो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं। नेक्स्ट अब आप ये देखें कि एफ ऑफ एक्स आई की ये पूरी वैल्यू है, अगर हम इसका कॉन्जुगेट लें one over under root two pi minus infinity से प्लस इन्फिनिटी, अब इसका कॉन्जुगेट लिया तो यहाँ पे तो आयोटा है तो ये माइनस आ जाएगा इसके साथ आयोटा एक्स आई, और इसका कॉन्जुगेट लें तो ये आ जाएगा f f conjugate of x t x f bar. और यहाँ पे अब यहाँ पे क्या करेंगे कि ये रियल है फंक्शन एफ ऑफ एक्स जो अब रियल है, तो रियल का मतलब है कि f conjugate is equal to f of x, ये इसी के इक्वल है, ये चीज़ इसी के इक्वल है। तो अब हमने यहाँ पे देखें f f conjugate of x i है, सेम जिस तरह हमने इसके साथ किया है, इसीलिए हमने जो एफ एफ एक्स आई की जो वैल्यू निकाली थी तो यहाँ पे एफ के ऊपर जो कॉन्जुगेट था वो इसलिए इन्होंने नहीं लगाया, लेकिन जब हम इसका एफ ऑफ एक्स आई का कॉन्जुगेट लेते हैं ना तो माइनस आ जाएगा और ये तो पॉजिटिव था, base same power z same इस तरह हो जाएगा। इसी तरह अब हम लोगों ने क्या करना है कि हमारे पास ये जो था ये चीज़, अब हमने हमने क्या करना है, ये जो दो वैल्यूज़ निकाली है ना इन दोनों को हमने ऐड कर देना है और इसे हमने कह लेना है एस, कि इन दोनों के सम को हमने कोई भी नाम एस दे दिया, एस is equal to इन दोनों का हमने सम किया, दोनों के इंटीग्रल्स लिखे इस तरह से। जो कॉमन चीज़ें हैं यानी माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी इंटीग्रल ऑपरेटर जो है, कॉमन लेने के बाद हमें पता है कि ये पूरी चीज़ जो होती है वो कॉज के इक्वल होती है, क्योंकि हमने कॉज का ये फार्मूला पढ़ा हुआ है, cos of x is equal to exponent की power iota x plus exponent की पावर माइनस आयोटा एक्स, यानी कि आयोटा के यानी कि जो एंगल में चीज़ पड़ी होती है वो ऊपर आयोटा के साथ आ जाती है। तब आयोटा के साथ जितनी भी वैल्यू पड़ी हुई है हमारे साथ कोज के एंगल में आ जाएगी। और हमें क्योंकि सिर्फ यहाँ टू नहीं है, अब अगर हमें सिर्फ इतनी चीज़ की चाहिए तो ये टू तो टू कॉज ऑफ एक्स आएगी। इसी तरह से ये two cos x i x minus x dash d x dash आ जाएगा, सिंपल। तो ये हमारे पास जो है इसका इंटीग्रल आ गया। अब हमने क्या करना है, इस सम को उठाकर ऊपर अपनी वैल्यू में पुट करना है। अभी जितना भी सम निकला है, जितनी भी वैल्यू आई है, सारी यहाँ पे पुट होगी। जब यहाँ पे पुट करने के बाद क्या आएगी, अब ये हम करके देख लेते हैं। F of x is equal to one over under root two pi bracket. तो यहाँ पे मैंने सारी वैल्यू पुट कर दी है। जीरो से इन्फिनिटी था, बाहर डी एक्स आया था, अंदर ये सारा फंक्शन। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब कांस्टेंट वैल्यूज दोनों बाहर आ जाएंगी। जब ये बाहर आ जाएंगी तो वन ओवर दोनों के अंडर रूट का स्क्वायर होकर ये टू पाई रह जाएगा। जीरो से इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी से infinity f of x x dash और साथ two cos of x i x minus x dash d x dash d x i. अब ये टू इस टू के साथ हो जाएगा कैंसिल, तो वन ओवर पाई जीरो से infinity minus infinity infinity f of x dash cos of x i x minus x dash d x dash d x i. तो ये हमारा आ गया रिजल्ट। तो ये था हमारा theorem, the Fourier integral theorem. Hopefully आप लोगों को समझ आई होगी। कोई कन्फ्यूजन, कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। पूरी वीडियो में अगर कहीं कहीं से मुझसे कुछ कोई चीज़ गलत बोली गई हो और या कोई मैंने मिस प्रोनाउंस कर दी हो, क्योंकि मैं इसको मॉड्यूल बोल दिया था काफ़ी जगह पे, मैंने कॉन्जुगे कॉन्जुगेट होता है ये, तो उसके लिए आ, मैं एडवांस में सॉरी। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.